परम पवित्र जग्या और ए जग्या ना तमाम महतश्यों ने वंधन करिये एनी चेतना ने एना दुना नी जोद ने आपने वंधन करिये अने एक वार जय बोलाविये बालीनात महदेव नी बारत माता नी आपनी मचे करोडो लोकोना रदै समराच अने गूर्चेर धरानु गवरव भारत राष्ट्रना प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र बहाई मोधियां इंपधारी राश्यों अपने जय गोश्टी तारी ओठी गोड़ नगरना नाज ने समलाई राशे एमू स्वागत करिये शिए हमारे समयात अविशेक सिंग इस वक्त महसाणा से जुड़े हुए हैं इस रैली ग्राउंड से रैली स्थल से अविशेक हमने देखा है करने के लिए लोग उमड़े हैं प्रधान मंत्री का क्या कुछ जानकारी देंगे आप ग्राउंड जीरो से अगर इस तारव तारव करके यह जगह है यहां पर की प्रधान मंत्री का यहां पर पहुंचे है और जैसा आप सब्सक्राइब नजारा देखा और वैसा ही बिल्कु ज़्यादा तर जाए मैला हो पुरूस और वच्चे हैं पारंपरी में पोचे तुमर से इंतजार कर रहे हैं वालिदात मंदी यहां पर उत्तर भारत का का पी बड़ा उत्तर गुजरात के अगरं बात करें उत्तर गुजरात का सबसे बड़ा यह जो है लगवान शिम का साल पुराना मंदीर है और सबसे बड़ी बात निखिल यह देखिया आज 22 फरवरी है 22 जन्वरी को सिरी राम मंदीर का उजगाटन वहाँ पर पुजा आचना किया सडान मंत्री नरेन वोचे और आज 22 फरवरी है ठीक एक महीने के उसी दिन लगवान उसी समय पर आप देख 26 दिनों से लगातार यहां पर तमाम देख के जो सादू संत्र है वो यहां पर मौजूद थे और आज पढ़ान मंत्री के आने के बाद जो है उसकी पर जो मुरत निकला उस पर जो है उसकी प्रान परतिष्ठा की गई कि आखे-अ-बर अगर हम मेहताना की बाद करें परदान मंत्री का यह ग्रिज जन्पद भी है अगर मेहताना की आज कि हुए पर फजया थे वाले यह मैह बहुत जारे लोग से लोग करें जोuffled कि वालिनाथ महादेव में शिवलिंग और यह बिल्कुल भाव्य मंदे जो आप देख रहे हैं यह इसका निर्मान भी आपर हुआ पढ़ान मंत्री नरेंदर मोदी बाइट जन्वरी के बाद तिराम जन्भूनी के बाद अब यहां पर पढ़ान मंत्री जो है आप यहां पहुचे हैं मेगा रोट शोव बादान मंत्री का डोनों तरफ लोगों का आप बेढ़ देख सकते हैं किस तरीके से प्रदान मंत्री को और सुवध सही लोग अपने वेस्पुता में नाज तंगीत जिस जिस बी तरीके से इसे चलिब्रेट करना चाह रहें उस तर राष्ट को समर्पित टे इसको नियुक्ड राष्ट करें गया उसको और कैसे विस रुस रस तरह लुड़ को यह ईसको बी राष्प कर रहें सब्सक्राइं गर्यां क्नेक्टिवित्वेट्वेaltet उसको भी राष्ट को समर्पित कर रहे हैं, कई सारी जो परियोजना हैं मिखिल, उनको यहां पर राष्ट को समर्पित करेंगे, जिसका फाइदा जो है, वो गांधी नगर की बात करें हम, एहमडाबाद, बनासकाथा, आनंद, महसाना के अलावा, कच खेड़ा, यहां से जो क है, उसको यहां पर परदान मंत्री संबोर्दित करेंगे, मंदीर को लेकर के मंदीर का निरमान चाहिए और शियुदिंग के अस्ताफना की गई है, उसको लेकर के भी यहां पर अगर हम बात करें, जो यहां स्वधालू आने वाले हैं, पूरे गुजरास जो ते, उनके एं को अस्थापित किया और आज 22 फरवरी है यहां पर प्रदान मंत्री भगवान शीव के शीवलिंग था यहां पर प्रदान परिश्टा कर रहे हैं निकल जी जी बेहत महत्पूर्ण है और जैसा कि शुरू में कहा गया कि अपनी जो आध्यात्मिक यात्रा है जो आध्यात्मिक कही आज जो गुजरात को मिलने वाली है गुजरात के लिए बेहत खास दिन है एक बार हमारे दर्शकों को बताईए कि आज किस तरह से गुजरात उननती के और प्रगती के पत पर एक कदम और आगे बढ़ाएगा बिल्कुल निकला आपने बिल्कुल सही का देखिए अगर के अंदर आप जिस तरीके से गुजरात का ग्रोथ हुआ है पिछले 15-20 वर्तों के अंदर अधान मंत्री नरे नोली जब यहां मुक्य मंत्री से उन्हों ने जो एक वीजन देखा गुजरात के लिए इस तरीके से गुजरात के अंदर के अन्दर के पहना जो उनका तात्मि को पूरे गुजरात को बेश तरग कनेक्टिविटी हाई कनेक्टिविटी एल कनेक्टिविटी आप देखेंगे तो यह पेसे एरपोर्ट काफी सारे एरपोर्ट है इस एहन राज की तुल्ला में अगर देखा जाए तो एब बहुत जाब गया बहुत रेल्वेस्टेशन सा सब्सक्राइब कर देखेंगे तो इस एक अपरजूर्टी जो की इन्वेश्ट के लिए दिया जाता है इंवेश्ट्मिंट कैसे गुजरात के लिए लेता है तो पधान मंत्री नरिन वोले लिए बतार तो मुकमंती तें उस समय की चुडवात की अब सुलर प्लान की बात कर करके तमाम सौराष्ट का इलाका ले ले वहां पर जो आपके धार्मी कर्षाले वहां पर कनेक्टिविटी कैसे बढ़ाई जाए लोगों की आंदरी कैसे बढ़ाई तो तरीखा एक नहीं रखा उन्होंने कई सारे अलग अलग हर पहलू को चुछ हुआ जहां पर नर्वना स यहां पर आप किया है उसका लोग यहां पर जो उतके जो है दिवाने हैं लोगों का यह कहना है कि ऐसा जो है परहले ताट से पचाथ से तालों में गुजराद के लिए कभी इस पर लेके आ गया है कि आज वो किसी भी राज में विच्व में कहीं भी जाते तो अपना सीना करके जाते हैं और यह तो प्रदान मंत्री के विजन है जो कि गुजरात के बाद अपूरे देख रहे हैं विच विश्चतर भारत इस तरीके से अपनी रफ्तार बढ़ा रहा है अपनी अधुर्वस्ता को आगे बढ़ा रहा है अज आज में बढ़ता की और बढ़ रहा है आज की जब हम और यह लाइफ तस्वीर हम देख रहे हैं प्रदार मंत्री मंच पर पहुंच चुके हैं महसाणा समध्र भिष्ण अलड़त कर ना दो चाहना पनो ता पुट्र मानिय बढ़ा रहा है अजिए तपाइ परहई पराई शो गया है स्वागत स्वागत मानिय अप्रःन मंत्री श्रियुव्टार दार्वय अगजन साथे स्वागत कर यह हूब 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 दो स्वागत श्रे माननिय बड़ा प्रथान श्री नरेंद्र भाइ मूधीनु। साथे साथी गोजलात राजना माननिय मुख्य मंत्री श्री भुपेंद्र भाइ पर्थेल। माननिय सांसत तथा प्रदेश अधिर्ष भादिय जंता पाथी श्री C.R. पादिर साहब। माननिय बड़ान मंत्रि श्री नरेंद्र भादिय जंता प्रदेश अधिर। भगवान भुड़ाना त्रिक भगवान महादेव नाज नट्राज स्वरूबनी एक सुन्दर प्रतीमा अरपण कलीने आजे वालिनाज महादेवनी निश्रामा आस्थानित्यमा माननिय रधान मंत्रिश्री नुश्वागन्त गुज्डात जाजना माननिय मुख्य मंत्रिश्री नुश्री नुश्री है द्वादा आज ये आपना सव माटे परम सवभाग ये नी वाद छे है के वालिनाथ मंदिर जे सदियों थी सवनी आस्तानु केंदर शेत्या स्वयम माने प्रदान मंत्री श्री पथारे आप सवनी शुरज्दाने थ्याने राखे ने त्यारे आपने सव एक वालिनाथ महादेव नो जय जय कार करी ने तेवनी उपस्तिते न बताविये बुरो वालिनाथ महादेव की भारत माता की समगर विश्वममा अगुर्जर धरानी साथे साथे भारत देशनी अस्मीताने जमने अजवाली छे तिका माननिय बड़ा प्रथान श्री आपड़ी बच्चे अैया पठाल्या छे आप हव्यने एड राजनी प्रतिमा माननिय मुखे मंत्री श्री जथा माननिय 1aktad ॰पडण स्भण कर्어 मां अउशे जयमा मानिय मंत्री श्री रिशिकेrate ब बांतर श्री राजपूत, स्रीमती भानुबन भाबळिया, श्री कुमार्च हो भय बाबया, श्री बेक्न भाबळ, स्रीशिये, धुस्री घुट्रु भाषयो उस्री बूच्दा राजसर करें श्रुट्री ना तमामान टां। स्रियों, कश्त्रवंजन் देव अव्रतिम अपणकलीने स्जड़त्चे. और लिए माननिय शांसत स्रियों तथा थारसप्युर्ष्रियों, ध्वारा माननिय प्रहन्मं प्रखण मंत्रे strat देवर्फ हैं। चुकष प्रेये हैंदेख स्या मुझा यह सांστष। बेचराजी ना मने थारा सब्राश्री, श्री केरिट भाई पठेल थारा सब्राश्री उंचा, श्री मामची भाई देशाई मने थारा सब्राश्री धाने ना, तथा श्री मती तुरुषा बन पठेल, जिला पंचात्र प्रमुक्ष्री, तेमना द्मारा स्वागत शी रजुनी भाई एस पतेल, जनल सेकर्टरी स्टेट बजेपी, शी नीतिम भाई पतेल, पुर्मनाय मोख्यमंत्री शी गुज्राट, शी गिरिश भाई राजगोर, दिस्टेक्ट प्रेसिदेंट मैसरा बजेपी, शी बर्शावें दोशी, इस्टेक्ट प्राभारी मैसरा शी एमैस पतेल, वाईस प्रेसिदेंट स्टेट बजेपी, शी डॉक्टर जी एफ चाऊदरी, जनल सेकरेंटरी ॡिस्ट्रिक Пीजेपी, शी भगाजी ठाकोर, जनल सेकरेंटरी दिस्रिक बजेपी, अने शी महेश पहऐ पतेल, जनल सेकरेंटरी, जीला बहजब ये तमाम ये साथ 내्मोल याने मणनीया प्रधान मंतरीशीनू स्वागत करवा मांटे विनंद्धी छे इबछीた क्रमे पूझे महंताशी जर्म किरिबापू अधर विनंदी करश्वू कि आप माननीया प्रधान मंतरीशीनू स्वागतने सन्मान करशो पुझ्य महंताशी जैरामगिरी बापुना वरदास्ते माननिय प्रधान मंत्रिशी नू स्वागत ने सम्माँ बादिनाथ महादेव मंदिर बाती शी दिनेश बाए देशाई अने शी रमेश बाए देशाई ने मननिय प्रधान मंत्रिशी नू स्वागत ने समान करवा विनांती छे बादिनाथ महादेव मंदिर ना मुखे दाताशियों ने विनांती करशों के आप मंच्पर आवियने माननिय प्रधान मंत्रिशी नू स्वागत ने समान करशों रामायन नू आप उस्तक आप आमना जोशों मंच्पर आवियरंशे स्वागत मान 42 किलो वजननू आ रामायन चे अने ए माननिय प्रधान मंत्रिशी ने अरपन्थे रेंशे प्रधान मंत्रिशी नू स्वागत ने समान करशों अने गुजरा तने भारत ना विक्सीत गुजरा तने विक्सीत भारत ना स्वागत ने समान आई सम्पन ने सम्पन थक कराईउंशे आभार अने हवे बिकास शील भारत देश माने प्रधान मंत्रिशी ने अमंत्री करिये चिये स्वागत सम्पन ने माननिय प्रधान मंत्रिशी नू सम्पन थक कराईउंशे उत्तर गुजरात नी भूमि मैसाना काते विक्सीत भारत ना स्वापन ने अबरूत कारना संकल्पने सार्थक करता कैंद्रा ने राजय सरकाना कूल रूपिया तेर हज्जार करोण नी वदूना विवीत प्रकल्पोना लोकार पड़ ने खात मुरत प्रसंगे अपनी सावनी साथे मंचुपर उपस्तीत द्रश्टिवंत नेत्रुत्वा अने सर्वांगी विकास ना प्रहरी आदर्य प्रध मंत्री श्री नरेंद्रबाई मोजी साहेर प्रदेशना यसस्वी अध्यासने नौसानी ना लोकप्रिय सांसद स्यार पाटियल जी महंच्री जैरांगीरी बापू मारा साथी मंत्री श्री रुषिकेशबाई पटेल बढवन सी राजपूत कुमवर जीवई बावरिया श्र स्री बिगुवाई परमार सांसद स्री वधी सार्दावेन पटेल श्री भरत्सी डाभी राज्य सपाना सांसद स्री बावु भाई देशाय स्री मायंग भाई नायक पूरु अउपो मुख्यवंत्री तदा वरिष्ट आगेवान स्री नितिन भाई पटेल जिल्ला पंचायत गुजरात ना परोता पुत्रत विश्वनेता ने देशना यसस्वी वड़ाप्रदांसी नरेदरवाय मोधी ने तरप वाडिनात ना पवित्र धरापर साडश करोड उजरातिय वती रदय पूरूहक आउकारूचू अने पुज्य संतो महंतो दर्माचार्योंना चरणों मा वंदन करूचू मालदारी समादनी बक्ती सक्ति और उन्नतिना प्रतीक एवा 900 वर्जुना विरासत वाडीना धाम मा नूतन सिवालाईनी प्राण प्रतिस्ता वड़ा प्रतांसी ना अस्ते थाई छे तेमना द्रश्टिवन नेत्रुतों मा भारतनी दरोहर विरासत ने सांस्तुती नो डंको समगर विश्वमा वागी रहो छे वड़ा प्रतांसी ये विरासत भी विकास भी नो संकल पापयो छे तेमनी प्लेरक उपस्तिती मा वाडिनात प्राणपरतिष्टा दर्मो सवनी साथे साथे विकास उच्छव पर उद्वाई रहो छे गुजरात मा कोई पर खुने जाओ विकास ना कामो अविरत चालता जोवा मलेज आ मोदी साहिबनी विक्षित गुजरात नी गयरेंटी चे विकास ना कामो नाना भावय अटके नहीं छेवाडाना अंतर्यार विश्तारोले विकास नी वन्चीत रहू न पड़े एवी श्रुदल व्यावस्ताओ मोदी साहिबे विक्षावी चे जे कामो थाए ते लोकों नी अपेक्सा मुजबना अने क्वालिटी वाडा थाए कामो मागवा लोकों ने सरकार पासे जऊ न पड़े पर सरकार सावे चाली ने लोग हितना कामो करे एवी विकास नी राजिनीती मोदी साहिबे उभी करी चे शाव ने भरोसो चे विश्वास से के मोदी सहेब चेटले हमने जोईतो विकास मर से च आजे आज वा विकास उत्चाव उत्तर गुजरात ने उत्तम गुजरात बनावानी प्रतिबत्तता दर्सावे चे वड़ा प्रदांसी नरिंद्रभाई मोईय देश ना दर्मस्तानों ना प्रुवस्तानी परिपाटी स्थापी चे एज रहे आगल वत्ता बनास काठाना रिचडिया महदेव मंदीर अने त्यानू तडाव तेमा थोड़ने नर्सरोना तडावना विकास कामोनू खात मुजरत आजे वड़ा प्रदांसी करवानाची उत्तर गुजरात प्रदेश ने आजे एकद्दी बसमा तेर जार सस्तोन एक करोड रुपयाना विवीद सत्तावन कामोनी बेड आ धर्तिना स्तंतावन स्री नर्सरोना भाई आपवानाची तेमा आजे आपने रेलवे पेट्रोलियम ने नेट्रल गेस उर्जात ता दानेशनल हाइवे अथरीडी एमकेंद्र सरकाना जुदाजा विवागना अग्यार मोडा विकास प्रोजेक ने भेट बड़वानी चे आंतर राष्टिये सरहत दरावता गुजरात मा राष्टिये सुरक्षा आरे सलावती दर्ष्टियाती महत्वाना रक्करना कामो करवानी पहर वड़ा प्रदांसी नर्यद्रवा मोदी जायबे करी छे ए दिशामा दिशा एरपोस स्टेशन ए एर स्टिपनो लोकार बन देवो करवाना चे प्रदांसी नर्यद्रवा मोदी राजियमा रेलवे ने रोड नेटवर्क ना इंट्पर्टरच्चर सहित विकास ना कामो आपी ने विक्सित भारत माटे विक्सित बुजरात ना निर्मानी आग्वी जिसा दर्सावी छे रेलवे ने हाईवे जेत्लोज महतोरों चे आईवे आईवे एकले इंटने भारत ना सारा चला लाकी वजुकामडानी सारा त्रान लाक जेतली पंचायो तोने इंटनेट कनेक्टिविटी आपवानो प्रोजेक भारत नेट वड़ा प्रदान्सी ने प्रेना थी सरू थयो चे आजे आप भारत नेट प्रोजेक ना फेश तूर्ना रूपिया बे जार बैतारीस करुट ना विकास कामों नो लोकार पन देवो करवाना चे वड़ा प्रदान्सी ना नेत्रूतों मा देश ना पाचला दस वर्ष मा जे स्पीड और स्केल थी विकास ना कामों थया जे तैना थी विकास नी आकी व्याख्या बदले गेई छे मोधी सरकार नी विकास नी आ गेरंटी ने गुजरात नी जनता जनार्दन रजे थी आशिरवाद आपती रहसे तेओ मने विश्वास से आपने सव साथे मणी ने सिन्नरज्रवाईनी प्रेना थी विक्षित भारत ब्याजार सुर्टालिस्त ना निर्माण मा विक्षित गुजरात बनावी ने सयोग आपीचू तेवी खात्री वडाप्रदांसी ने आपूचू फरी एकवाराप सव नु स्वागत करी विर्मू बारत माता कीजे वंदे मात्रम जैजे गर्वी गुजरात विश्व प्रियने ता, आपनी प्रगती ना प्रेरक औने आगुर्ज़र धरानाा पनोता पुट्र, माननी प्रधान मंत्रीश्री नेरिंद्रभाय मूधीनी प्रेरना मार्ग दर्शन अने बिर्ग दरष्टी थकी, गुजरात ना अनेक श्यत रो औने जिल्लावना वेकास माते रुप्या तेर हजार करोड ना प्रगती सबर कार्यों नू आयोजन थायू छे तो आजे अपना सवनू परम सौ फाग्य छे कि माननिया बड़ा प्रधान श्री स्वयम आ भेट आपवा माते या प्रधार आशे त्यारे सरदय विनंती करिये माननिय बड़ान मंत्री श्री ने आयोजना होना डिजिटल लोकार पण अनेखात मुलत माते एल प्रधा बाड़ा प्रधार मंत्री विन्तरी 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 श्री प्रें भी लोकार अनेखात माते याज़ार आज़ा सवनू डिजिए झाल झाल कौन कहशे क्याती खाली वीसेक वर्ष पहला उत्तर बुद्रात ना अनेक धरों मा अठ्वाड ये मांड एकागवार बाणियातु बुद्री नी तक्रीप पढ़ाती अने और योगी अठ्वास तो साम ना बढ़ाता आजे तो आविचार करवो पाण मुश्केल छे नई करांके आजे तो 500 किलोमेटर लाम भी सुझलाम सुफलाम स्केडिंग कना थी उत्तर बुद्रात ना खोने कोने मा नर्मदा ना पाणी पहुची चुक्या थी खिरू तो तपक सिंचाई ने अपनावी में वर्षे बै त्रोंड पाक लेता थी गया था तो शिक्षर ने और लिवी प्विकास तथा रेल अने रोड में को अकना सुग्रथित इंफ्रस्ट्रक्चर थी उत्तर गुजरात आजे उत्तम गुजरात बनी गया उचे अने आब दोज शक्य वग्यू चे अहिना लोकों नी महनत थी अने अहिना अज एक सपूत भारत ना लोक लाड़ी ना प्रधान मंतरी श्री नरिंद्रभाणी मोदी ना बिशन थी अने तेमने आपे ली विकास नी गारेंटी थी आजे तो मोदी जी ना मार्क दर्शन अने मुख्यमांतरी श्री भुपेंद्र भाई पटेल अने तृत्वमा मांदर बेचराजी स्पेशल इन्वेस्मेंट वीजेल अने वेस्टन डेलिकेज़ फ्रीट कॉरिड़ ना प्रकलपो थी समग्र उत्तर भुजरात ना उत्योगो घंधंता वल्याचे शक्तिपीठ अमबाजी धामना विकास कानो नरेश्पणी माता आने सरहत दोरिजम पुरा तत्वीय साइट दनीके बढ़नगानो विकास जेवा प्रोजेक्स विकास नी साथे वियासत नो मंत्र साका करी रहाच अने आजित तरह वाणिनात धाम मा प्रार प्रतिष्ठा महत्सबना पावनत्सर मोदीजी फई एक बार दाव्याचे उत्तर भुजरात माने रुप्या तेर हजार करोर थी बदूना विकास प्रकालकोनो भाल जमा शामेल छे विग्नाल अने दिक्नालजी भागना रुप्य पक्चिसो करोर थी बदूना कामो जे हेटा दिश्वना सव थी मोटा ग्रामीर टेलिकॉम प्रोजेक्स पैकीना एक भारत नेट ना वीजा फ्रेज ना रुप्या बैहजार एशी करोर ना कामो थी राज्य ना ग्रामीर रिस्तारों हाई स्पीड इंटनेट कनेक्टिविट प्रोजिकल साइन्स गालरी विग्नान रसिको सहित सल कोई माते आकर्शन मों केंद्र बज्छे गांधिनगर जिल्ला ना शहपूर खाते दस एक अरिस्तार्म बनेर गुजरात बायो टेक्नाजी युरिवरसिती ने अध्याधुनिक शेक्षनिक भावन मा विद्यार्थियो अध्यतन डिवालेट्रीज, पायलेट अने प्रोटोटाइब डिवलक्मेंट तथा इंक्यूबेशन सहित मी विर्ध सुधाव एक छत्र हेठर उपलावद थाशे तो गिफ्ट सिटी बार उपया 120 करोना कर्चे निर्मार धनार गुजरात बायो टेक्नालोजी वसर्च सेंक अत्याधूनेक भावन, बायो टेकनालोजीक छेत्रे, संशोधन, काउशन बधन और कालीम नो महत्वनू केंद्र बंशे तेवी जरीते राधनपुर सावख्याडी रेलवे सेक्षन तेमज महसाना भानू मोटी दोव सेक्षन उठब लेक जग उदर महसाना सेक्षन ना गेज परिवर्तन सहितना कुल रुपया 2300 करोर थी बधूना रेल परजेक्स ट्रेन मूव्मन्ट अने माल परिवाद में जड़पी बनागी स्थानिक अर्थ रंत्र ने वेग आफशे तो सरक परिवहन अने राध मार्क मंत्रा लेना रुपया सोर सो करोर थी बधूना कामों अंतरकत महसाना वर्नगर इदर्वार्गना चार्ग मार्विये करां सहितना प्रोजेक्स थी परिवहन तो जड़पी बन्शेच साथे टोरिजम सहितना उद्योगों अने विकास ने पाय बढ़ मर्शे विकास ना गामों उत्तर गुजरात में अमरुत कार्मा आधुनिक ना रंगे रंख्षे वाडिनात महादेर ना परान अने मां अमबाजी ना आशीश थी उत्तर गुजरात विक्सित भारत अने विक्सित गुजरात ना निर्मानों नवो अध्याय लक्षे खुब खुब अभिनंदन नने लाख लाख धनेवाद मादने प्रधान मंतर श्री ने वितो आखोए भारत देश आजागीनों अम्रुत मोहत सबुच भी रहो छे माँ भार्ती ना सवभाग ये समान समर्पित सूसाशक आदेश ने मल्या छे जमनी काले दक्षिताने कटे बधता थागी समगर विश्वनी आशा भरी मीट भारत पर मंडाई छे अने आवनारा दायका उसुधी भारतने विकास शीलतानी सुनिश चिताना जेवो स्वबन द्रश्टा छे तेशे विश्वना सर्वादिक लोक प्रियनेता भारतनी जनता नारदे समराथ यश्यस्पी बड़ा प्रदान मान्य श्री नरेंद्र भाई मोधी आवो जोड़तार ताड़ियों ना गुंज साथे तेवने आमंदृत करिये तेवना उर्भोत अलबादे आ जो खोड़िक लो जो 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 जोज जो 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 जोज़ जाएवना Kath Marsh нас Sum जो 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 जाएवनाcturend है वह जह जहो इंग इंगला है महाताजीकी है है इंगला है महाताजीकी है। बगवलन्शी देटात्र त। Cert Queen क्या मुभादा है कैना तर जूना, हर्की शुना है अजगे कि के जहीं कि जहींने नान जुना, जुना, साथ्व Here वाधिन饭े चे़ को सब्सक्राई उसे कि पहते ही है वाडिनात पहला पन आयोशु और एक वार आयोशु परन्तु आजे तो रोनगेची गई गई गवर्ण्छे आने दुनियामा गम्मे तेटला स्वागत ततावे सन्मान ततावाई पन गरेजर थाई तर आनन वाड वाईश। अज मारा गम्मालाय मना विद वच्चे वच्चे देखाताथा अजे अने मौसाल मागी तर आनन प्ला ने रो हो है। जे वातावण में जोयूश है ना अदायों कही शेको। कि स्रद्दा से आस्ता से सरावोर। आप सभी भक्तगणों को मेरा प्राम। देखेए संयोग कैसा है। आज से ठीक एक महिना पहले बाइस जनवरी को अयोध्या में प्रभुराम के चरणों में था। वहां मुझे प्रभुराम लला के विग्र की प्राण प्रतिष्टा के एतिहासिक आयोजन में शामिल होने का सवभा के मिला। इसके बाद 14 फरवरी वसंत पंची कुमी को अबू धावी में खाड़ी देशों के पहले हिंदू मंदीर का लोकारपण का आउसर मिला। और अभी दो-तिन दिन पहले ही मुझे यूपी के संबल में कल की धाम के सिलान्यास का भी मोका विडा। और अब आज मुझे यहां तरव में इस भग्य दिव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्णा के बाद पूजा करने का समारों में हिस्सा लेने का सवभाग्य प्राप्त हुआ है। सत्यों देश और दुनिया के लिए तो यह वाणिनात सीवदाम तिरत है। लेकिन समाज के रवारी समाज के लिए रवारी समाज के लिए पुज्य गुरु गादी है। देश भर से रवारी समाज के अन्य भक्तकान आज मैं याँ देख रहा हूँ अलग लग राज्यों के लोग भी मुझे नज़र आ रहे हैं। मैं आप सभी का अविद्धन करता हूँ। साथ यव भारत की विकास यात्रा में एक अधूत कालगंड है। एक ऐसा समय है जब देवकाज हो या फिर देश काज दोनों तेज गती से हो रहे हैं। देव सेवा भी हो रही है, देश सेवा भी हो रही है। आज एक तरफ ये पावन कारिय संपन हुआ है, वही विकास से जुड़े 13,000 करोड रुपे के प्रोजेक्स का भी सिलान न्यास और लोकारपन हुआ है। ये प्रोजेक्स, रेल, रोड, पोर्ट, ट्रांसपोर्ट, पानी, राष्ट्रिय सुरक्षा, शहरी विकास, तुरिजम, ऐसे कई महत्वपन विकास कामों से जुड़े हैं। और इनसे लोगों का जीवन आसान होगा और इस खेत्र के युवाओं के लिए रोजगार के, स्वरोजगार के नए आउसर बनेंगे। मेरे परिवार जरों, आज मैं इस पवित्र धर्ती पर एक दिव्य उर्जा महसूस कर रहा हूँ। ये उर्जा हजारों वर्ट से चलिया रही, उस आध्धाप्रिक चेत्रा से हमें जोड़ती हैं, जिसका समंद्र भगवान कृष्ण से भी हैं, और महादेव जी से भी हैं। ये उर्जा हमें इस यात्रा से भी जोड़ती हैं, जो पहले गाधी पती महन विरमगिरी बापु जी ने शुरू की थी। मैं गाधी पती पुझे जैरामगिरी बापु को भी आधर पुर्वक प्रणाम करता हूँ। आपने गाधी पती महन विरमगिरी बापु के संकल्प को आगे बढ़ाया और उसे शिद्धी तक पहुंचाया। आप मैंसे बहुत लोग जानते हैं बलदेवगिरी बापु के साथ मेरा करीब तीन चार दसक का बहुत ही गहरान आता रहा था। जब मुख्यमंत्री था तो कई बार मुझे मेरे निवास्थान पर उनके स्वागत का आउसर मिला। करीब करीब सौसान हमारे बीच वो आध्यात्मिक चेतना जगाते रहे। और जब 2021 में हमें छोड़के चले गए तब भी मैंने फोन करके मेरी भावनाओं को प्रगट किया था। लेकिन आज जब उनके सपने को सिद्ध होता हुआ देखता हूँ तो मेरी आत्मा कहती है आज वो जहां होंगे इस सिद्धी को देखकर प्रसंद हो रहे होंगे, हमें आशिरवात देते होंगे। सेंक्डो वर्ष पुराना ये मंदीर आज 21 सदी की भव्यता और पुरातन दिव्यकाते साथ तैयार हुआ है। ये मंदीर सेंक्डो सिल्पकारो स्रम जीवियों के बर्षों के अथक परिश्रम का भी परणाब है। इसी परिश्रम के कारण इस भव्य मंदीर में आठ वाडिरात मादेव, परामबात्रिय इंगलाज माता जी और भगवान दत्तात्रई भिराजे हैं। मंदीर निर्मार में जुटे रहें, अपने सभी समिशात्यों का भी मैं भंदन करता हूँ। भाई और बैनों, हमारी ये मंदीर सिर्फ देवाले है ऐसा नहीं है, सिर्फ पूजापार करने की जगा है ऐसा भी नहीं है। बलकि ये हमारी हजारों वर्ष पुरानी संस्त्रिती के परंपरा के प्रतीक है। हमारी यहां मंदीर ज्ञान और विज्ञान के केंद्र रहें। देश और समाच को अज्ञान से ज्ञान की तरफ ले जाने के मात्यम रहें। शीवदाम स्री वाइनत अकाड़े ने तो शिक्षाव और समाच उधार की इस पवित्र परंपरा को पुरी निश्चा से आगे बढ़ाया है और मुझे बराबर याद है कुझे ब्रदेवगी निमाराजी के साथ जब भी बात करता था तो आध्यात्मिक या मंदिर की बातों से ज़्यादा वे समाज के बेटे बेटियों की शिक्षा की चर्चा करते थे पुस्तक परप्त के आयोजन से लोगों में जांगरूत्ता बढ़ी है स्कूल और होस्टेल के निर्माण से शिक्षा का स्तर और बैतर हुआ है आज प्रतियोगी परिच्षाओं की तहरी करने वाले सेंक्रों विद्यार्थी को रहने खाने और लाइबरेर की स्विधा दी जा रही है देवकाश और देशकाश का इससे बहतर उदार भड़ा क्या हो सकता है ऐसी परंपरा को आगे भड़ाने के लिए रवारी समाट प्रसंशा का पात्र है रवारी समाज को प्रसंशा बहुत कम मिलती है भाईव और भणो आज देश सबका साथ सबका अविकास के मंत्र पर चल रहा है ये भावना हमारे देश में कैसे रची बसी है इसके दर्शन भी हमें वालिनाद धाम में होते हैं ये ऐसा स्थान है जहां बगवान ने प्रकर होने के लिए एक रवारी चरवाहे भाई को निमित बनाया यहाँ पूजापाट का जिम्मा रवारी समाज के पास होता है लेकिन दर्शन सर्व समाज करता है संतों की इसी भावना के अनुकूल ही हमारी सरकार आज देश में हर छेत्र हर वर के जीवन को बहतर बनाने में जुटी है मोदी की गारंटी यह मोदी की गारंटी का लक्ष समाज के अंतिन पायदान पर खड़े देश वाची का भी जीवन बदलना है किसलिए एक तरफ देश में दिवाले भी बन रहे है तो दूसरी तरफ करोणों गरीबों के पक्के गर भी बन रहे है कुछी दिन पहले मुझे गुजरात में सवाल लाख से अधिक गरीबों के घरों के लोकार प्रणकार और सिलान्यात का हुसर मिला सवाल लाख गर ये गरीब परिवार कितने आश्रवाद देंगे आप कलपड़ा के लिए आज देश के 80 करोण लोगों को मुप्त राशन मिल रहा है ताकि गरीब के घर का भी चूला जलता रहे ये एक प्रकार से बगवान का ही प्रसाद है आज देश के दस करोण नए परिवारों को नल से जल मिलना शुरू हुआ है ये उन गरीब परिवारों के लिए किसी अम्रत से कम नहीं है जीने पहले पानी के इंतजाम में दूर दूर तक जाना पड़ता था अने अपना उत्तर गुजरात वानां दो खबर जे बाराबार के पानी माटे केटली तकली वो पड़ती थी बबे 33 किलो मिटर माथे बेडा लेने जावू पड़तो थो अने मने आज चे जैर में सुजलाम सुठलाम योजना करी त्यारे उत्तर गुजरात ना कॉंग्रेस ना दाड़ा सर्प्योई माईना कहिया था के साइब आउ काम कोई ना करी शके अन तबे जे काम करू जैना ये सो वर्ष सुधी लोको भूल से नहीं ये ना साक्षी ये बेटा जे साथियो बीते दो दसकों में हमने गुजरात में विकास के साथ साथ विरासत से जुड़े स्थानों की भव्यता के लिए भी काम किया है दुर्भाग्य से आजान भारत में लंबे समय तक विकास और विरासत उसके बीच तक्राओ पैदा किया गया दुश्मनी बजा दी इसके लिए अगर कोई दोशी है तो वही कॉंग्रेस है जिनोंने दसकों तक देश पर साथन किया ये वही लोग है जिनोंने सोमनाज जेसे पावन सल को भी विवात का कान बढ़ाए ये वही लोग है जिनोंने पावागर में धर्मत वजा पैराने की इच्छा तक नहीं दिखाएगी ये वही लोग हैं जिनोंने दसकों तक मोडेरा के सुर्य मंदिर को भी बोर्ट बेंक की राजलिती से जोड़ कर देगा ये वही लोग हैं जिनोंने बगवान राम के अस्तित्व पर भी सवाल उठाए उनके मंदिर निर्माड को लेकर रोड़े अटकाए और आज जब जन्म भूमी पर बग्य मंदिर का निर्माड हो चुका है जब पुरा देश इसे खुद है तो भी नकारात्मक्ता को जीने वाले लोग नफरत का रास्ता छोड़ नहीं रहें भाई और बैनों कोई भी देश अपनी विरासत को सहट कर ही आगे बढ़ सकता है गुजरात में भी भारत की प्राचिन सप्यता के अनेक प्रतिक जीन है यह प्रतिक इतिहास को समधिक लिए नहीं बलकि आने वाली पीडियों को अपने मूल से जोड़ने के लिए भी बहुत जरूरी है इसलिए हमारी सरकार का यह निरंतर प्रयात रहा है कि इन प्रतिकों को सह जा जाए इन्हें बिश्व दरोहरों के रुप में विक्सित किया जाए अब आप देखिए वड़नगर में वड़नगर में खुदाई में नया नया इत्यास कैसे सामने आ रहा है पिछले महिने ही वड़नगर में दो हजार आट सो साल पुरानी बस्ती के निशान मिले हैं दो हजार आट सो साल पहले लोग वहां रहते थे दोहला विरा में भी कैसे प्रांचीर भारत के दिव्य दर्शन हो रहे हैं ये भारत के गव्रव है हमें अपने इस समुर्द्ध अतीत पर गर्व है साथियों आज नए भारत में हो रहा हर प्रयास भावी पीड़ी के लिए दिरासत बना रे का काम कर रहा आज जो नई और आदूरी सडके बन रही हैं रेलवेड ट्रैक बन रहे हैं ये विशित भारत के ही रास्ते हैं आज मैसाना के रेल करेक्टिविटी और मजबुत हुई है रेल लाइन के दोहरी करण से अब बनासकाटा और पाटन की कानला, टूना और मुंद्रा पोर्ट से करेक्टिविटी बैतर हुई है इससे नई ट्रेन चलाना भी संभव हुआ है और माल गाड़ियों के लिए भी स्विदा हुई है आड़ीसा के एरफोर्स स्टेशन के रनवे उसका भी लोकारपण हुआ है और भविश में ये सिर्व रनवे नहीं भारत की सुरक्षाका एरफोर्स का एक बहुत बड़ा केंद्र विश्चित होने बादा है मुझे आद है मुख्यमंत्री रहते हुए है मैंने इस प्रोजेक के लिए भारत सरकार को देर सारी चिछिया दिए अनेक बार प्रयाद किया था लेकिन कॉंग्रेस की सरकार ने इस काम को इस निर्मार को रोकने के लिए कोई कसर बाके नहीं चोड़ी एरफोर्स के लोग कहते थे कि ये लोकेशन भारत की सुरुक्षांग्री बहुत महतोफूर है लिख नहीं करते है 2004 से लेकर 2004 तक कॉंग्रेस सरकार इसकी फाइले को लेकर के बैठी रही डेट साल पहले मैंने इस रन्वे के काम का सिलानात किया था मोदी जो संकल्प लेता है वो पूरे करता है दीशा के ये रन्वे आज उसका लोकारपन हो गया ये उसका उदारन है और यही तो है मोदी की गारंटी साथ्यों 20-25 साल पहले का एक वो भी समय था जब उत्तर गुजरात में आउसर बहुत ही सिमित थे तब किसानों के खेतों में पानी नहीं था पसुपालों को के सामने अपनी चुनोतियां थी अउजोगी करण का दाइरा भी बहुत सिमित था लेकिन भाजबा सरकार में आज स्थीतियां लगातार बदल रही आज यहां के किसान साल में दो-तीन फसल उगाने लगे है पूरे इलाके का जलस्तर भी उंचा उड़ गया है आज यहां जल आपूरती और जलस्तोतों से जुड़ी आठ परी योजराओं का उज़गातन और सिलान्यास किया गया है इन पर पंद्रा सो करोड रुपे से ज़्यादा खर्च किये जाएगे इससे उत्तर भुजराओं की पानी की समझ्याओं को दूर करने में और मदब मिलेगी उत्तर भुजराओं के किसानों ने तपक सिंजाई जैसे आदूरिक टेक्नोलोजी को जैसे अपनाया है वो अद्बूत है अब को मैं यहां देख रहा हूं कि केमिकल मुक्त प्राकूतिक खेती का चलन भी बढ़ने लगा है आपके प्रयासों से पूरे देश में किसानों का उत्सा बढ़ेगा भाई और मैंनों अब इसी तरह विकास भी करेंगे और विरासत भी सहजेंगे अन्त मैं इस दिव्य अनुभूति का भागिदार बनाने के लिए मैं एक बार फिर आप सभी साथियों का आभाड बेक्तर करता हूं आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की दन्यवाद जी फिर लो सक्सियों का स्क्राव wysब दो एहां